साल 1993, गर्मी से भरे जून के महीने में एक हर्षद मेहता नाम का ब्रोकर देश के सबसे बड़े वकील राम जेठ मलानी के साथ एक बड़ा खुलासा करता है. वो Press Conference करके ये दावा करता है कि 4 नवंबर 1991 को वो अपने भाई अश्विन मेहता समेत और दो लोगों के साथ प्रधानमंत्री आवास जाता है और उन्हें 1 करोड़ रुपए रिश्वत देता है. हर्षद मेहता के मुताबिक वो एक बड़े सूटकेस में सारा कैश लेकर गया था. मेहता के इस दावे ने उस वक्त सियासी भूचाल ला दिया था. वो जिस पर आरोप लगा रहा था वो कोई और नहीं, देश के नवे प्रधानमंत्री pv narasimha rao थे. नमस्कार, आप देख रहे हैं Shreshth Bharat और आपके साथ मैं हूं मुक्ता सिंह. प्रधानमंत्री पर हमारी स्पेशल सीरीज के पिछले एपिसोड में हमने बात की थी देश के 8वें प्रधानमंत्री चंद्रशेखर सिंह की. हमने आपको बताया था कि कैसे राजीव गांधी के समर्थन से उनकी सरकार बनी और 3 महीने बाद गिर गई. अब फिर ये सवाल खड़ा था कि कौन बनेगा प्रधानमंत्री. उसी साल यानी 1991 में होने वाले लोकसभा चुनाव से पहले राजीव गांधी अपने Delhi वाले दफ्तर में बैठे थे. उनके सचिव विंसेंट जॉर्ज ने अंदर आकर कहा कि Narasimha Rao काफी देर से आपका इंतजार कर रहे हैं. राजीव ने उन्हें बुलवाया और कहा, आप बूढ़े हो गए हैं, अब आपको चुनाव नहीं लड़ना चाहिए. बात भी ठीक थी. आंध्र प्रदेश के मुख्यमंत्री Narasimha Rao 70 साल के हो चुके थे. पिछली सरकारों में गृह मंत्री, रक्षा मंत्री और विदेश मंत्री जैसे बड़े पद भी संभाल चुके थे. लेकिन वो राजीव गांधी की ये बात सुनकर काफी आहत हुए. राव साहब काफी शांत स्वभाव के थे, वो ज्यादा बोलते नहीं थे, इसलिए राजीव की बात सुनकर चुपचाप वहां से चले गए और राजनीति छोड़कर अपने होम टाउन हैदराबाद जाने की तैयारी करने लगे. लेकिन किस्मत को शायद कुछ और ही मंजूर था. वो हैदराबाद जाने की तैयारी कर ही रहे थे कि ज्योतिष का शौक रखने वाले एक अधिकारी ने उनसे कहा, राव साहब, मुझे लगता है आपका भाग्य बदलने वाला है, कुछ महीने रुक जाइए वरना वापस Delhi आना पड़ेगा. उस वरिष्ठ अधिकारी की बात सच साबित हुई. 21 मई 1991 को अचानक राजीव गांधी की हत्या हो गई और राजनीति छोड़कर रिटायरमेंट लेने जा रहे Narasimha Rao देश के 9वें प्रधानमंत्री बन गए. दरअसल राजीव गांधी की मौत के बाद पूरे देश की सहानुभूति कांग्रेस के साथ थी, इसलिए लोकसभा चुनाव में अकेले कांग्रेस को 232 सीटें मिली थी. सोनिया गांधी उस वक्त राजनीति में आने को बिल्कुल तैयार नहीं थी. अब कांग्रेस के सामने फिर वही संकट खड़ा था, आखिर किसे प्रधानमंत्री की कुर्सी पर बिठाया जाए. कांग्रेस के सीनियर नेताओं में फिर होड़ मच गई. हर कोई अपने पक्ष में माहौल बनाने लगा. उसी साल 17 जून को टाइम्स ऑफ इंडिया में महाराष्ट्र के तत्कालीन सीएम शरद पवार के हवाले से एक खबर छपी. पवार तब कांग्रेस में हुआ करते थे. खबर में लिखा था कि महाराष्ट्र के सांसद तय करेंगे कि Delhi में देश का नेतृत्व कौन करेगा. अगले दिन 18 जून को फिर शरद पवार को पीएम बनाने से संबंधित खबर छपी.
महाराष्ट्र से Delhi तक इस तरह का माहौल बनाया जाने लगा जैसे PM पद के लिए शरद पवार ही सबसे बड़े दावेदार हैं। इस बारे में pv narasimha rao के पुराने दोस्त और लेखक संजय बारू अपनी किताब 1991 how pv narasimha rao made history में लिखते हैं, मैंने राव साहब से शरद पवार को लेकर सवाल किया तो उन्होंने कहा, टाइम्स ऑफ इंडिया के एडिटर दिलीप पडगांवकर, राजदीप सरदेसाई सब महाराष्ट्र के हैं, इसलिए अपने आदमी को बढ़ा रहे हैं। Delhi में शरद पवार की कोई हवा नहीं है। उधर कांग्रेस में PM उम्मीदवार को लेकर महामंथन चल रहा था। पूर्व विदेश मंत्री नटवर सिंह अपनी किताब one life is not enough में लिखते हैं कि सोनिया गांधी ने अपने सलाहकार पीएन हक्सर से पूछा कि कांग्रेस की तरफ से कौन PM के लिए बेस्ट कैंडिडेट है। तब हक्सर ने कहा कि सीनियर नेता के रूप में देखें तो उपराष्ट्रपति शंकर दयाल शर्मा परफेक्ट हैं। इसके बाद दो लोगों को शंकर दयाल शर्मा से बात करने की जिम्मेदारी दी गई, लेकिन शंकर दयाल ने कहा, prime ministry full time job है और मेरी खराब सेहत के साथ बढ़ती उम्र मुझे देश के सबसे महत्वपूर्ण ऑफिस को संभालने की इजाजत नहीं देती। इसके बाद पीएन हक्सर ने सोनिया को pv narasimha rao का नाम सुझाया। pv narasimha rao के बारे में नटवर सिंह अपनी किताब में लिखते हैं, राव एक साधारण परिवार से आए व्यक्ति थे। उनकी आध्यात्म और धर्म में गहरी पकड़ थी। वो कई भाषाओं को जानते थे और बेहतरीन चिंतक थे। राव की एक और खूबी के बारे में पत्रकार विनय सीतापति लिखते हैं, सोनिया गांधी को लगता था कि राव अपनी जगह जानते हैं। सरकार और संगठन में लंबे समय तक रहने के दौरान उन्होंने कभी गांधी परिवार के खिलाफ बगावती तेवर नहीं दिखाए थे और यही बात उनके पक्ष में जाती थी, जबकि शरद पवार और एनडी तिवारी इस पैमाने पर खरे नहीं उतरते थे। और इसी महामंथन के बीच 29 मई 1991 को फिर सीडब्ल्यूसी की मीटिंग हुई, जिसमें narasimha rao को कांग्रेस प्रेसिडेंट चुना गया। कांग्रेस के एक खेमे समेत तब देश के वरिष्ठ पत्रकारों का भी ये मानना था कि जब तक सोनिया खुद राजनीति में एक्टिव नहीं हो जाती, सिर्फ तब तक के लिए राव साहब को आगे किया गया था। तो इस तरह कांग्रेस प्रेसिडेंट चुने जाने के बाद 21 जून के दिन राष्ट्रपति आर वेंकटरमन ने pv narasimha rao को देश के नवे प्रधानमंत्री के तौर पर शपथ दिलाई। pv narasimha rao एक अनुभवी नेता थे, लेकिन PM बनने के साथ ही उनके सामने कई चुनौतियां खड़ी हो गईं। उन्होंने तब तक के अपने कार्यकाल में स्वास्थ्य, शिक्षा और विदेश मंत्रालय देखे थे। फाइनेंस का उन्हें काफी कम अनुभव था और उस वक्त देश भयंकर आर्थिक संकट से गुजर रहा था। उनके PM बनने से पहले चंद्रशेखर देश का सोना गिरवी रख चुके थे। लिहाजा राव साहब के PM पद की शपथ लेने से एक दिन पहले 20 जून की शाम कैबिनेट सेक्रेटरी नरेश चंद्र उनसे मिलने पहुंचे। नरेश चंद्र ने 8 पेज की एक फाइल narasimha rao को दी। फाइल में लिखा था कि जब narasimha rao शपथ लेंगे तो उन्हें सबसे पहले क्या करना होगा। लेकिन फाइल पढ़ते ही उनके तो होश उड़ गए। उन्होंने नरेश चंद्र से पूछा, क्या देश की अर्थव्यवस्था इतनी खराब हो चुकी है? जवाब मिला, नहीं सर, इससे भी ज्यादा खराब है।
विदेशी मुद्रा भंडार की हालत इतनी खराब है कि हमारे पास करीब 90 करोड़ डॉलर की ही विदेशी मुद्रा बची है, जिससे सिर्फ 2 हफ्ते का आयात खर्च पूरा हो सकता है। विनय सीतापति के मुताबिक सरकार बनने से पहले ही pv narasimha rao ने तय कर लिया था कि वो एक एक्सपर्ट अर्थशास्त्री को वित्त मंत्री बनाएंगे। इसके लिए उन्होंने तुरंत अपने खास दोस्त पीसी अलेक्जेंडर से बात की। पीसी अलेक्जेंडर ने उन्हें आरबीआई के पूर्व गवर्नर और लंदन स्कूल ऑफ इकोनॉमिक्स के डायरेक्टर आईजी पटेल को वित्त मंत्री बनाने को कहा, लेकिन उन्होंने मना कर दिया। पटेल की मां उस वक्त बीमार चल रही थी, इस वजह से वो वडोदरा नहीं छोड़ना चाहते थे। लेकिन पटेल ने उन्हें एक नाम सुझाया और वो नाम था यूजीसी के चेयरमैन डॉक्टर मनमोहन सिंह का। पीवी ने तुरंत मनमोहन सिंह की तलाश शुरू कर दी। उनके घर फोन लगाया तो पता चला कि वो यूरोप गए हैं और आज रात को ही लौटेंगे। सुबह फोन किया तो साहब सो रहे थे। नौकर ने उठाने से मना कर दिया। शपथ ग्रहण का दिन आ चुका था, लिहाजा शपथ लेने से 3 घंटे पहले राव साहब ने मनमोहन सिंह के यूजीसी ऑफिस में ही फोन लगाया और उनसे बातचीत की। राव साहब ने सारी कंडीशन बताते हुए उन्हें वित्त मंत्री बनाने का ऑफर दिया और कहा, अगर हम सक्सेसफुल हो गए तो इसका क्रेडिट हम दोनों को मिलेगा, लेकिन अगर फेल हुए तो आपको इस्तीफा देना पड़ेगा। अब मनमोहन सिंह भावी प्रधानमंत्री को कैसे मना कर सकते थे? उन्होंने हाँ कर दी और जल्द ही देश को आर्थिक संकट से निकालने के लिए कई बड़े अहम कदम उठाए गए जो कामयाब भी हुए। देश ने जल्द ही अपना गिरवी रखा सोना भी वापस खरीद लिया। राव सरकार के दौरान ही 6 दिसंबर 1992 के दिन बाबरी मस्जिद को गिराया गया था। इस बारे में वरिष्ठ पत्रकार कुलदीप नैयर अपनी किताब बियॉन्ड the lines में लिखते हैं कि इस विध्वंस में narasimha rao की मिलीभगत थी। जब कार सेवकों ने ढांचा गिराना शुरू किया तो पीवी पूजा पाठ करने लगे और जब ढांचा पूरी तरह गिर गया तभी वो पूजा से उठे। कुलदीप नैयर के मुताबिक समाजवादी नेता मधु लिमये ने उन्हें बताया था कि पूजा के दौरान जब पीवी के एक सहयोगी ने उनके कान में बताया कि ढांचा गिर गया है, तभी उन्होंने पूजा खत्म कर दी थी। ढांचा गिराए जाने के बाद पीवी ने पत्रकारों को बुलाया और कहा इस मामले में उनकी कोई भूमिका नहीं है। राव ने कहा कि यूपी के सीएम कल्याण सिंह ने उन्हें धोखे में रखा था। कुलदीप नैयर कहते हैं कि जब मैंने उनसे पूछा कि रातों रात वहां एक छोटा सा मंदिर कैसे खड़ा हो गया है, तो पीवी ने कहा मैं सीआरपीएफ की एक टुकड़ी भेजना चाहता था, लेकिन मौसम खराब होने की वजह से विमान नहीं जा सका। फिर राव ने कहा कि यह मंदिर ज्यादा दिनों तक नहीं चलेगा। अब वहीं कुछ लोगों का दावा यह भी था कि narasimha rao हिंदुओं की भावनाओं को आहत नहीं करना चाहते थे, इसीलिए उन्होंने मंदिर हटाने के निर्देश नहीं दिए।
इसी वजह से राव की छवि कट्टर हिंदुत्ववादी नेता की बनती जा रही थी, जो कांग्रेस के डीएनए से मैच नहीं खाती थी। राव के पीएम बनने के बाद से ही सोनिया गांधी को लगने लगा था कि वो नेहरू गांधी परिवार के महत्व को लगातार कम कर रहे हैं। दोनों नेताओं के बीच खटास आने की एक वजह और भी थी। दरअसल सोनिया गांधी के निजी सचिव विंसेंट जॉर्ज को राज्यसभा भेजा जाना था। उधर मार्गरेट अल्वा भी चौथी बार राज्यसभा जाने की तिगड़म बिठा रहे थे, लेकिन पार्टी के कई नेता अल्वा का विरोध कर रहे थे। पीवी रूस यात्रा पर जाने वाले थे, लेकिन अल्वा के नामांकन को लेकर संशय में थे। लिहाजा उन्होंने राज्यसभा का मामला खत्म करने के लिए सीधे सोनिया गांधी को फोन लगाया। सोनिया ने उन्हें कुछ संकेत दिए, लेकिन साफ तौर पर कुछ नहीं कहा। जब विदेश से राज्यसभा उम्मीदवारों के नाम की लिस्ट भारत आई तो मार्गरेट अल्वा का नाम तो था, लेकिन विंसेंट जॉर्ज का नाम गायब था। इसके बाद से सोनिया और Narasimha Rao में खाई बढ़ती चली गई और राव के अंत समय तक बरकरार रही। राव के परिवार का दावा है कि 2004 में जब Narasimha Rao का निधन हुआ तो उनका अंतिम संस्कार Delhi में नहीं होने दिया गया। इस बारे में विनय सीतापति लिखते हैं कि राव के बेटे प्रभाकर कहते हैं कि हमें महसूस हुआ कि सोनिया जी नहीं चाहती थी कि हमारे पिता Narasimha Rao का अंतिम संस्कार Delhi में हो। वो ये भी नहीं चाहती थी कि यहाँ उनका मेमोरियल बने। अब हम आपको Narasimha Rao से जुड़े दो किस्से बताने जा रहे हैं, जिनमें से एक में उन्हें ईमानदारी की मिसाल बताया जाता है तो दूसरे में उन पर 1 करोड़ की रिश्वत लेने के आरोप लगे थे। पहले बात उन पर लगे आरोप की। बात 90 के दशक की है। तब बहुत कम लोगों को पता था कि स्टॉक मार्केट किस चिड़िया का नाम है। म्यूचुअल फंड के नाम पर सिर्फ यूटीआई का सहारा था। रोजमर्रा का कारोबार ब्रोकर्स के बीच तक ही सीमित था। उन दिनों स्टॉक मार्केट को गैम्बलिंग की तरह देखा जाता था। लोग स्टॉक मार्केट और गैम्बलिंग में ज्यादा फर्क नहीं मानते थे। ऐसे माहौल में लोअर मिडिल क्लास का एक युवा स्टॉक मार्केट की तरफ कदम बढ़ाता है और उसका नाम था हर्षद मेहता। वो 1981 में मुंबई में एक ब्रोकरेज फर्म से जुड़ा और 1990 से 91 तक एक जाना माना ब्रोकर बन गया। कुछ सालों में उसने पूरे देश में तहलका मचा दिया। हर्षद के बारे में कहा जाता है कि उसने देश के नौजवानों को सपना देखना और उन्हें पूरा करना सिखाया था, लेकिन उसने खुद गलत रास्ता चुना था। उस वक्त बैंक और आरबीआई के बीच सेटलमेंट में जो देरी थी, उसी लूपहोल का फायदा उठाकर हर्षद मेहता ने पैसा स्टॉक मार्केट में डाला और इस तरह एक बैंक का पैसा दूसरे को देने से पहले बाजार में लगा देता था। इस खेल में माहिर हो चुका हर्षद मेहता जिस शेयर पर हाथ रखता वो फर्श से अर्श पर पहुंच जाता।
साल भर में सेंसेक्स 1000 से 4500 तक पहुंच गया। मार्केट के लगातार चढ़ने से सवाल उठने लगे कि ऐसा हो कैसे रहा है। जांच हुई तो बड़ा घोटाला सामने आया। खुलासे के बाद बैंक्स ने अपने ही खाते चेक किए तो पता चला कि कई मामलों में रसीदें तक फर्जी थीं। उस स्कैम से बाजार को 1 लाख करोड़ रुपए की चपत लगी। आरबीआई ने जांच के लिए जानकी रमन कमेटी बनाई और फिर तमाम कायदे कानून दुरुस्त किए जाने लगे। जांच पड़ताल के बाद हर्षद मेहता पर 600 से ज्यादा मुकदमे हुए। उसी दौरान उसने एक सनसनीखेज दावा किया और कहा कि 4 नवंबर 1991 को वो अपने भाई अश्विन मेहता और दो अन्य लोगों के साथ पीएम आवास पर गया और वहां उसने पीएम Narasimha Rao को 1 करोड़ रुपए की रिश्वत दी। उसके इस बयान से पूरे देश में सियासी भूचाल आ गया था। अपनी सफाई में सरकार की तरफ से कई दस्तावेज पेश किए गए और बताया कि हर्षद के तमाम दावे झूठे हैं, वो पीएम से मिला ही नहीं। हर्षद ने Press Conference करके माहौल तो पूरा बनाया, लेकिन साबित कुछ नहीं कर पाया। उल्टा अपने ही बुने जाल में फंस गया। हर्षद के दावों में एक नहीं कई झोल थे, इसीलिए जांच के बाद सीबीआई ने उसके सारे आरोप निराधार करार कर दिए और पीएम को क्लीन चिट दे दी गई। अब दूसरा किस्सा आपको बताते हैं pv narasimha rao की ईमानदारी से जो जुड़ा हुआ है। पूर्व राष्ट्रपति एपीजे अब्दुल कलाम 24 जनवरी 2013 को एम काओ मेमोरियल में मुख्य अतिथि के तौर पर पहुंचे। वहां उन्होंने Narasimha Rao की ईमानदारी से जुड़ा एक किस्सा सुनाया था। कलाम के मुताबिक साल 1996 के आम चुनाव के नतीजों से ठीक 2 दिन पहले तत्कालीन प्रधानमंत्री pv narasimha rao ने उनसे कहा कि एपीजे, आप अपनी टीम को परमाणु परीक्षण के लिए तैयार रखिए और विपक्ष के नेता और प्रधानमंत्री पद के उम्मीदवार अटल बिहारी वाजपेयी से जाकर मिलिए, उन्हें इस कार्यक्रम के बारे में बताइए। कलाम के मुताबिक राव साहब चाहते थे कि अगर उनकी सरकार चली भी जाती है तो आने वाले प्रधानमंत्री देश के लिए जरूरी न्यूक्लियर प्रोग्राम को जारी रख सकें। कलाम ने कहा कि उनका ये काम ये बताता है कि Narasimha Rao एक देशभक्त राजनेता थे। तो फिलहाल के शो में बस इतना ही। बाकी खबरों के लिए देखते रहिए Shreshth Bharat.
Shreshth Bharat पर खबरों से जुड़े रहने के लिए चैनल को सब्सक्राइब करें, बेल आइकन दबाएं और देखते रहें Shreshth Bharat.